राजेश्वरी कापड़ी, ये यमुना विहार में प्रिंसिपल थी और सोनिया विहार में है, बड़ी स्ट्रिक्ट और बहुत ही अच्छे व्यवहार की प्रधानाचार्य है, प्रिंसिपल है स्कूल में। श्रीमती नमिता sharma पी जी टी हिंदी है, युवा है, बलबीर बलबीर नगर में रहती है।
बलबीर नगर, बलबीर नगर में पीके आजाद। हाँ।
चलो, पंडित राजेंद्र राजा, एक उनको हमने रखा है। का सहयोग सबका रहे, कोई ऐसी हमारा आपस में प्यार, नए लोगों को लाएंगे, इनको नहीं लाएंगे। और कोई व्यक्ति हमारे बीच में अगर इसी तरह का, हाँ, कुलदीप कुमार sharma है, वह अगर कोई व्यक्ति है किसी को लेकर चला गया है तो उसका अस्सी सौ परसेंट तक बिल, इनको भी हमने रहो अपने उसमें रखा है भाई साहब। एक हमने रखा है हमारे यहाँ ब्राह्मण, कोई व्यक्ति ऐसा हो कि भाई वो डिजर्व करता हो और आपको रखवाना है, ज्यादा नहीं, एक आध आदमी, क्योंकि अगले साल के लिए भी हमें रखना है।
रमाकांत कोचिंग रखना एम आई सी
तीन इसमें जो है पुलिस अधिकारी और प्रवेश जी है,
से एक भी नहीं है। रमाकांत भी ठीक है।
प्रवेश अभी करेंगे आप, आप वीरेंद्र जी इनको ना आ जाओ, जल्दी आ जाओ, लेट कुछ नहीं हुई पर आ जाओ बस, वो रुकना उसमें अभी हम मॉडिफाई आज करेंगे। जो ये है ओम ब्राह्मण समाज, भगवान परशुराम सेना, ब्राह्मण समाज अशोकनगर, ब्राह्मण समन्वय समिति, ब्राह्मण समाज कल्याण समिति ब्रह्मपुरी। भाई साहब इसकी तरफ ध्यान दो, किसी के क्षेत्र का रह गया, कल आप यूं कहोगे कि भाई हमारा एक वहाँ समाज बना हुआ है, सकती है, उसका नाम रह गया, वो नहीं होना चाहिए।
ये चित्रकूट के दो हो गए अब, एल I जी अलग है, एम आई जी अलग।
हाँ तो दिया
दो अलग अलग हो गए ना, एल I जी अलग हो गया, एम आई जी अलग।
ब्राह्मण समाज में यहाँ जाओ आप, आप
नोट कर लो ये।
ये ले लो, ये लो। पुनीत sharma है, निगम पार्षद है वर्तमान में। पार्लियामेंट में मैं बता रहा हूँ उसको, पार्लियामेंट में एक बात चली थी कि भाई S C S T act की, चाहे वो किसी भी दल का नेता हो, किसी ने भी S C S T act पे एक वर्ड नहीं बोला, किसी ने भी एक वर्ड नहीं बोला। तो हमारे लिए सब सब हमारे लिए अछूत है भाई। हम तो समाज के रूप में बात कर रहे हैं, हम यहाँ से बाहर निकल के बी जे पी के, कांग्रेस के, आम आदमी के हो सकते हैं, लेकिन यहाँ हम किसी के दल के नहीं हैं।
नेता कोई समाज से बड़ा नहीं है, चाहे वो किसी भी पार्टी का है।
सही है,
अगर आप बुला रहे हो किसी भी नेता को तो उससे पूछोगे, ये नहीं पूछेंगे, आप पूछोगे अध्यक्ष होने के नाते क्या आप बताओ आपने एस सी एस टी पे क्या किया, उसे बुलाना वरना मत बुलाओ ऐसे नेता को।
वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
जो कार्यक्रम कर रहे हो, क्या ये बहस के लिए ये सम्मान समारोह कर रहे हो या मिलन समारोह कर रहे हो या राजनीति के लिए कर रहे हो? अगर समाज का कार्यक्रम है तो सभी लोगों को बुलाओ समाज के कार्यक्रम में।
नहीं होगा, ये अपेक्षा मत रखना, बता दूंगा।
ये कोर कमेटी ये कोर कमेटी डिसाइड कर।
ये मैं हाथ जोड़कर निवेदन भी है, आप इसको गलत वे में मत लेना, क्योंकि हमारा हो तो इन सब के नाम को हम काट भी सकते हैं। आप लोगों से बड़े नहीं है ये लोग। आप दिमाग से ये बात निकाल दो कि हमारे समाज से नेता बड़ा है, आपके दिमाग से निकाल कर चलो, हम किसी भी नेता को अपने समाज के सर पे नहीं बैठाएंगे। बार बार यहाँ हम यहाँ भाषण करने या सुनने नहीं आए, हम केवल विचार देने और लेने आए हैं। ये
बहुत सुंदर बात जी, समर्थन।
मर्जी से नहीं,
अध्यक्ष थोड़ा सा
अनुमति से।
अनुमति से।
अनुमति चाहिए।
एक मिनट रुक जाओ, अभी पहले मेरी बात तो पूरी होने दो, फिर सब।
शिव कुमार कौशिक है। आदरणीय भाई साहब ने एक बहुत अच्छा सुझाव दिया, उस बारे में मेरा कुछ अपना विचार है, वो मैं रखना चाहता हूँ आपके सामने। जो मेधावी बच्चे या प्रतिभाशाली बच्चों के बारे में जो विचार रखा और उसमें एक इन्होंने बोला है कि भाई हम उसकी मदद करेंगे, बिल्कुल होनी चाहिए और मैं हर तरीके से उसमें सहयोगी और भागीदारी रहूँगा, ये भी मेरा वचन है। लेकिन मेरा विचार इसमें एक और है कि उसमें हमें ए कैटेगरी, बी कैटेगरी और सी कैटेगरी बनानी चाहिए। ए ए ए कैटेगरी ऐसे बच्चे कि जिनसे हमें निःशुल्क जो भी मदद हम की जाए उनसे हम कोई वापसी ना की जाए। बी कैटेगरी ऐसे बच्चे कि प्रतिभाशाली तो हैं, उनको मदद की भी आवश्यकता है, लेकिन वो रिटर्न हो सकते हैं उससे पैसे, तो उससे रिटर्न की अपेक्षा रखी जाए। सी कैटेगरी ऐसी रखी जाए क्योंकि संस्था चलानी है लगातार। दानदाताओं का जो दान है, मैं मैं उसको चाहता हूँ कि वो अमर हो जाए। एक बार एक भाई ने ग्यारह हज़ार रुपये दिए तो ग्यारह हज़ार रुपये मल्टीप्लाई और रोटेट होते रहे। आज इस बच्चे काम आए, परसों दूसरे बच्चे का आए, तीसरे बच्चे काम आए, वो होंगे तभी। बैंक से मान के चलो कि एजुकेशन लोन बारह परसेंट पे मिलता है, दस परसेंट पे मिलता है, जो कि सुलभ नहीं है, हर किसी बच्चे को मिल भी नहीं सकता। तो मेरा विचार अपना ये है, बहुत ही नॉमिनल इंटरेस्ट रेट पे पाँच परसेंट रख लो, छः परसेंट रख लो, उस रेट पे इंस्टॉलमेंट बांध दी जाए आफ्टर एजुकेशन। तब तक आप उसको दो, पढ़ाओ लिखाओ, अच्छी बात है, हम सब लोग अच्छे तरीके से सहयोगी करेंगे। अब जब वो इंटरेस्ट आएगा, अब कहेंगे भाई हम क्या करेंगे उसका इंटरेस्ट से। जैसे भैया भी बता रहे थे कि हमें डाटा तैयार करना ब्राह्मणों का, उसमें आप कुछ पेड एम्प्लॉय रखो, दो आदमी तीन आदमी, कि हम लोग समय नहीं दे पाते कि दो घंटे चार घंटे गली में जाना है, डाटा इकट्ठा करना नहीं कर पाते। कौन बेनिफिशियरी हो सकता है, किस बच्चे को ये हमें अनुदान देना है या किस बच्चे को एडॉप्ट करना है, इसकी आइडेंटिफिकेशन करना भी बड़ा मुश्किल काम है। तो वो जो हमारे वर्कर होंगे जिनकी तनख्वाह हम इस इंटरेस्ट के माध्यम से दे सकते हैं, तो मेरा एक ये सुझाव है कि ऐसी व्यवस्था बनाई जाए ताकि एक दान जब आए तो वो मल्टीप्लाई।
पूरा जीवन समाज सेवा में बीता है, ऐसे मेरे छोटे भाई विपिन sharma जी, उत्तर पूर्वी delhi लोकसभा क्षेत्र के अध्यक्ष भाई राधेश्याम कौशिक जी, और हाँ एक नाम छूट गया, मेरे प्रदेश के मीडिया प्रभारी छोटे भाई राहुल आर डी पाराशर जी,
आप नाम लो ही मत, लो ही मत ना, मैं बता रहा हूँ, आप ना ही मत लो।
और सभी
हाँ, ये बंद करो परंपरा।
बहुत ही विस्तृत रूप से इस कार्यक्रम के विषय में जो तेईस तारीख को होने जा रहा है, तेरह जनवरी को होने जा रहा है, उसके विषय में भाई राधेश्याम कौशिक जी ने पूर्ण चर्चा की है। पहले तो इस भूमि को मैं नमन करता हूं कि जहां से मुझे आज भी याद है, आज से लगभग साढ़े चार वर्ष पूर्व जब मुझे जिला अध्यक्ष के रूप में जिम्मेवारी मिली थी, तो पहला कार्यक्रम इसी हॉल में बैठ करके पूरी कार्यकारिणी की घोषणा मैंने इसी हॉल में की थी। और आज मुझे दिखाई दे रहा है कि वो जो एक पुष्प पौधा लगाया था वो एक व्हाट वृक्ष के रूप में पल्लवित हो रहा है। अब तक जितने भी लगभग कार्यक्रम होते आए हैं उनमें कहीं ना कहीं राजनीतिक पुट जरूर रहा है, और उसका ही मेन कारण होता है कि हमारा समाज बिखराव की तरफ चला जाता है और वो समाज के अंदर एक जो इस अच्छा संदेश जाना चाहिए वो कहीं ना कहीं सिमट कर जाता है।
विनती है कि हाथ में खाली है, पैसा नहीं है हाथ में, तो जरा जो जितनी मदद इस काम में हो सके, क्योंकि बिना पैसे के कोई कार्यक्रम चलता नहीं है। जो भी जो सहयोग कर सकता हो वो सहयोग करे। एक रुपया हो चाहे हजार रुपया हो चाहे दस हजार रुपया हो, सबका बराबर है। जो जो सहयोग करना चाहे वो कर सकते हैं।
हम किसी से कोई चंदा मांग नहीं रहे, लेकिन वहां जो भी व्यक्ति अगर हमारे सम्मेलन में आएगा, हम ये चाहेंगे उसकी हिस्सेदारी हो, चाहे उसका एक रुपए का कंट्रीब्यूशन हो।
एक रुपए का कंट्रीब्यूशन हो वो भी हमारे एक लाख के बराबर है। और बाकी धन का अभाव यहाँ है ही नहीं। मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ कि पच्चीस तीस लोग तो हमारे पास आ चुके हैं जो कह रहे हैं जी बताओ क्या देना है, लेकिन
लेकिन हम सबका सहयोग,
सहयोग चाहते हैं सबका
हम ये चाहते हैं कि वहाँ सभी का सहयोग हो, चाहे एक रुपए का हो।
क्योंकि उसे अपना अपना तो महसूस।
तो जो भी भाई उसमें सहयोग करना चाहे, हमने रसीद बुक भी छपवाई है, वह विधानसभा अध्यक्षों को हम भिजवा देंगे एक दो दिन में।
इनका मोबाइल नंबर भी बताइए, नोट कर लेना।
उसमें बहुत जरूरी है देवेंद्र जी, मैं चाहे किसी का दस रुपए, ये पुण्य काम जो हम करने जा रहे हैं भविष्य में उसके लिए है। विपिन जी भी दो शब्द जरूर बोले, ऐसा आग्रह पीछे से आ रहा है।
मैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जो आप लोगों ने ब्राह्मण समाज का ये प्रोग्राम रखा है और सबको इकट्ठा करने का काम किया है, क्योंकि आज ज़रूरत है कि हम सभी लोगों को इकट्ठा होने की ज़रूरत है। पूरे देश के अंदर जो हम सब देख रहे हैं टीवी के अंदर समाचारों के माध्यम से, क्योंकि हमारे ब्राह्मण समाज की तरफ सबकी निगाहें होती हैं। कोई भी काम जब हम करते हैं तो पूरा देश उसको देखता है कि ब्राह्मण लोग, समाज के लोग क्या कर रहे हैं। तो आपका जो ये प्रोग्राम है, जहां आप मुझे जिम्मेदारी देंगे मैं उस जिम्मेदारी को पूरा निभाऊंगा। जहां पे आप ड्यूटी लगाएंगे मैं वहां पे खड़ा रहूंगा। और भी कोई अगर आपको अलग से मुझे कोई जिम्मेदारी देनी है, वो भी जिम्मेदारी आप निसंकोच आप मुझे बताना, मैं उस जिम्मेदारी को पूरा करूँगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
राधेश्याम कौशिक जी, आज जो ये कार्यक्रम का आयोजन किया है, क्या है तेरह तारीख को क्या कार्यक्रम होने जा रहा है?
लोकसभा सीट है, इसमें दस विधानसभाओं के जो ब्राह्मण भाई हैं उन सबका एक हम जो है सम्मेलन करने जा रहे हैं।
जी। जी।
और जो हमारे सम्मानित लोग इस क्षेत्र में रहते हैं उनका हम सम्मान करने जा रहे हैं।
जी।
उनको एक साथ इकट्ठा करने के लिए हमारा प्रयास है कि हम <clears throat> सब एक साथ रहें।
तो आज क्या निर्णय तय?
आज कार्यकारिणी की बैठक थी तेरह जनवरी के आयोजन के लिए।
जी।
हमने इस कार्यकारिणी से हमने कार्यकारिणी से परमिशन ली है इस कार्यक्रम को किस तरह से हम इसका संचालन करें और किस तरह से इसकी रूपरेखा हम दें, ऐसी हमने अपनी कार्यकारिणी से परमिशन ली है।
जी। तेरह तारीख को बाबरपुर विधानसभा में अनूप सिंह भाटी का कार्यक्रम।
अनूप सिंह वाटिका तेरह जनवरी दिन रविवार को सुबह साढ़े दस बजे प्रोग्राम हमारा जो है सम्मेलन आरंभ हो जाएगा।
जी।
सही एक बजकर तीस मिनट पर हम सभी भाइयों को भोजन की व्यवस्था करा रहे हैं।
राधेश्याम कौशिक जी, एक मेरा भी पर्सनल सुझाव ये है कि हमारी इस लोकसभा में हजारों की संख्या में मंदिर हैं, क्यों ना उस कार्यक्रम के अंदर उन पुजारियों को भी आमंत्रित किया जाए और उनका भी सम्मान किया जाए, क्यों ना एक शंखनाद हो जाए।
दीप प्रज्वलित हमारे जो है, जो मंदिर के पुजारी हैं हमारे भाई, हम उनके द्वारा ही शंखनाद के द्वारा दीप प्रज्वलित की व्यवस्था करेंगे।
जी, पूरी लोकसभा के अंदर जितने मंदिर हैं।
उनको उनको सबको हम इनवाइट करेंगे, सबको निमंत्रण पत्र भेजेंगे।
जी।
उनमें से ही हम ग्यारह या इक्कीस ब्राह्मणों का चुनाव करेंगे, उनमें से ही हम वो करवाएंगे।
जी, वहीं वास्तुशास्त्र भी है, एस्ट्रोलॉजर भी है हमारी इस लोकसभा में।
सभी सभी का सम्मान है, सभी को हम इनवाइट करेंगे। और आपसे भी मैं गुजारिश करता हूं कि आप भी हमारे सम्मेलन में सहयोग करें और अधिक से अधिक लोगों को इसमें बुलाने का आप भी अपनी तरफ से भी प्रयास करें।
जी, वचनबद्ध है।
आपको वचन निभाना चाहिए, आप ब्राह्मण हैं, आपका हक बनता है।
जी,
और अगर आप युवा हैं, अगर आप भी इस कार्यक्रम को आगे नहीं बढ़ाएंगे, हम तो आने वाले समय के, हम तो भूतकाल होने जा रहे हैं।
जी जी जी।
आपको ये सम्मेलन आगे करने हैं, हमें नहीं करने।
sharma जी, तेरह तारीख के लिए क्या आह्वान करना चाहेंगे? तेरह जनवरी।
तेरह तेरह जनवरी के लिए मैं सारे समाज का आह्वान करता हूं कि ये एक सच्ची शुरुआत है, अच्छी शुरुआत है।
जी।
इसमें सभी लोग अपने सारे सारे मतभेदों को, मनभेदों को भुला करके समाज के एक झंडे के नीचे आए।
जी। जी। जी।
राहुल जी, मेरा शुरू से मानना रहा है कि जितने भी कॉलोनियों की सभाएं हैं वो बनी रहें, अपने अस्तित्व में रहें, किंतु उनका एक सीमित दायरा होता है, उस सीमित दायरे से बाहर जाकर बात नहीं कर सकते हैं।
जी। जी, बिल्कुल ठीक बात।
अखिल भारतवर्षीय ब्राह्मण महासभा सारे सारे हिंदुस्तान के अलावा नेपाल जैसे राष्ट्र में भी हमारी शाखाएं हैं।
जी।
यदि हमें अपनी किसी राष्ट्रीय लेवल पर आवाज़ उठानी है तो हमें अखिल भारतवर्षीय ब्राह्मण महासभा के साथ जुड़ करके हम अपनी आवाज़ को बुलंद करें, अपनी समस्याओं को सम, सरकार से अवगत कराएं, उनके निवारण के लिए हम प्रयास करते हमेशा रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे।
जी। राजकुमार sharma जी, क्या कहना चाहेंगे?
मैं सभी भाइयों से प्रार्थना करना चाहूँगा कि इसे राजनीति में ना लेकर के और बहुत ही अच्छी तरीके से एक समाज सेवा के रूप में लेना चाहिए और सभी भाई मिलकर के इसे पूर्ण रूप से सफल बनाएं।
शिव कुमार जी, क्या कहना चाहेंगे इस कार्यक्रम के लिए जो तेरह तारीख को होने जा रहा है?
अखिल भारतीय ब्राह्मण ब्राह्मण वर्षीय महासभा के सौजन्य से ये कार्यक्रम होने जा रहा है तेरह तारीख को, जो कि जिले स्तर का कार्यक्रम है, पूरी उत्तर पूर्वी लोकसभा का कार्यक्रम है और इसमें सम्मानित वरिष्ठ ब्राह्मणों को सम्मान दिया जाएगा।
जी।
उसी के उपलक्ष्य में एक कार्यक्रम है और बहुत ही भव्य कार्यक्रम होने जा रहा है।
आपने एक जिम्मेवारी ली है मेधावी बच्चों के लिए।
जी, हमारी एक भविष्य की योजना है इस समाज के माध्यम से कि जो मेधावी और प्रतिभाशाली बच्चे हैं, टेंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में अच्छे मार्क्स लेकर के आते हैं, लेकिन किसी परिस्थितियों के कारण वो आगे अपनी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं।
जी।
तो उनके लिए एक समाज ने एक सोचा है कि कुछ ऐसा फंड बनाया जाए कि जिसके माध्यम से हम उन मेधावी बच्चों को, प्रतिभाशाली बच्चों के का भविष्य उज्जवल बना सके। तो उस विषय में एक प्रस्ताव पास हुआ है। आने वाली तेरह तारीख को उसके पूर्ण रूप से उसकी घोषणा होगी, किस तरीके से वो प्रारूप में आएगा।
विपिन जी, क्या कहना चाहेंगे तेरह तारीख को ये जो कार्यक्रम होने जा रहा है?
देखिए, बड़ा ही अच्छा कार्यक्रम ब्राह्मण समाज का ये प्रोग्राम होने जा रहा है, जिसमें सब मिलजुल कर सहयोग करके एक लोगों से आपस में प्रेम भाव से और भगवान परशुराम जी को याद करते हुए इस प्रोग्राम को पूरी मेहनत के साथ हम सफल करेंगे।
वहीं आपने भी समाज के नाते इक्यावन हजार रुपये की राशि भी आपने दी है।
देखिए, समाज के लिए तो आ, हम वैसे ही जो है, मेरे पिता स्वर्गीय राम बाबू sharma जी के टाइम से ही हमारा पूरा परिवार समाज के कार्यों में लगा रहता है, चाहे ब्राह्मण समाज हो चाहे और भी समाज हो, हर समाज के लिए हमारा दायित्व बनता है कि हम जो है, जो हमसे हो सके हम वो काम करें।
दिनेश कौशिक जी, क्या कहना चाहेंगे तेरह तारीख के कार्यक्रम के लिए?
तेरह तारीख का प्रोग्राम बड़ा अच्छा करने की कोशिश करेंगे। ब्राह्मण समाज पूर्ण रूप से सक्रिय है। आज लोगों को हमें अधिक से अधिक जोड़ना है और जो भी आज तक और भी समाज काम करते हैं और जो योजनाएं हैं, अब तक तो जबानी चलती थी, अब के भाई इस कार्यक्रम के बाद हम कोशिश करेंगे कि उसे भूतल पे और प्रैक्टिकल रूप में उतारें। किसी भी समाज की बच्चे की मदद करनी है करनी है, जबानी लड़ाई नहीं होगी। इस बार जो, जो सहायता होगी पूर्ण रूप से आर्थिक, शारीरिक, जिस तरह से भी उसकी मदद होगी पूरी मदद करने की कोशिश की जाए।